कौश कि फॉर्फाइर मैक्स इक राक्षाज्ण जैसी आग को बहुजा रहा है ऐल मैं भी खेलना जाती हूं मैं बन फारचीफ हूं और यह मेरी टूपी है देखो देखो मुझे वापस देतो और यह है क्या किया तुमने मैंने एमी देखो हमारे दोस्त हमें ड्रागिन लैंग बुला रहे हैं चले चले मैं चाहूं मैं चाहूं दिल से मैं ये चाहूं ड्रागिन्स के सांग औरकर दूर देश चले जाओं तुम्हे क्या लगता है मैक्स और एमी आएंगे उमीद तो है हाई एवर्ड़ी हाई मैक्स हाई मैक्स बताओ क्यों बुलाया दुनिया की सबसे अच्छी न्यूस सुनी तुमने हम आज रात यहां सिंगिंग स्प्रिंग्स में अपने दोस्तों परिवार के लिए गाएंगे वाओ कौनसा गाना गाऊगे ये अच्छा और आसान सा गाना होगा ड्रीम बोड चली जा रही है शान्त नदी में नहीं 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 जाकी हाँ जिससे सबको सिर्दर्ध होने लगे ऐसा कुछ नहीं होगा हमें कुछ सुरीला गाना चाहिए पेडों के बीसे चांचम चम आए नहीं है हाँ है इस तरह से तो हम डिसाइट नहीं कर पाएंगे हम क्या करें कैसे डिसाइट करें कि हम कौन सा गाना गाएंगे हमें मदद चाहिए हम दोना अपना अपना गाना गाते हैं कौन सा अच्छा है मैक सने में चलेंगे अच्छा इडिया है हम डिसाइट करें पिल्कुल और पहले मैं गाऊंगा और आप Singing Spring से पेशे लाइब उष्टान्दार और Intelligent Dragon Zack का गाना शुक्रिया शुक्रिया आप सबका शुक्रिया आप तुम्हारी बारी है वीजी वाव अब जूमने जामने के लिए ते यार हो जाओ मैं हुगाती जाएगन वीजी है मेरा नाम चलो तुम्हारा गाना पसंदाया मुझे तुम्हारा गाना पसंदाया वीजी तुम अची तरह जूमी जामी तुम्हारा के कहना है एमी मुझे तुम्हारा गाना पसंदाया बहुत सुरीला था एक वोट वीजी के लिए और एक वोट जाट के लिए एक एक देखो मैं बड़ी हूं तो हम मेरा वाला गाना काएंगे तुम हमेशा ऐसे करती हो वीजी ये नहीं है किसने मेरी नींद बिगाड़ी ये कौन बोला मैं बोला मैं जाएंट आफ नौड हूं के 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 सुरा तुमने एक जाएंट फी फाए फो फम समल कर रहो मैं आया देखते हैं किस में है दम भोड तुम गायब हो रहे हो दर से मैं हमेशा गायब हो जाता हूं और मुझे डर है कि एक जाएंट हमें पकड़ने आ रहा है कबराओ मत जल्दी से चुप जाओ चुप जाओ हाँ चुप जाओ मैंचे कुछ दिखाई ने दे रहा हो सकता है जाएंट गायब हो गया हो और की तरह और हमारे पीछे खड़े होकर हम पर चुप चुप मेरा पेर हां सच भागो भाई बता है उस तरफ से एक जाएंट आ रहा है तो मैं कौन हूं मैं ही हूं दे जाएंट अफ नार्ड तुम हो जाएंट बहुत अच्छे मैं सच कह रहा हूं मैं एक दरावना जाएंट हूं जाएंट अफ नार्ड इन सबसे वाकई बहुत बड़ा हो पर हम तो इन सबसे बड़ी है शोर मचा कर मुझे जगाने वाला कौन था मैं नहीं शोर मेरा भाई मचा रहा था मैं तुम बहुत जोर से गा रही थी मैं नहीं हाँ हाँ मैं बहस बाजी बरदाश्ट नहीं कर सकता मुझे चाहिए खामोशी और शांधी वाँ चांड अव नौड तो तुमसे भी ज्यादा थाकतवर है और्ड हाँ चलो अब मैं सो सकता हूँ हाँ चांदी और खामोशी हम यहां से बाहर कैसे निकलेंगे एमी हमें बस इस पथर को हटाना होगा और मदद करो मुझसे भी नहीं हिलता हम यहां फस गए है आज मेरी जिंदगी का सबसे पूरा दिन है आज राद हम सिंगिंग स्प्रिंग्स में गाना गाने वारे थे पर समझ नहीं पाई कौन सा गाना और अब हम इस पेड़ के अंदर फस गए हैं और दोश तुम्हारा है मेरा अगर तुम शुरू में ही मेरा गाना गाने के लिए मान जाते तो यह सब कभी नहीं होता मैं हमेशा सब कुछ तुमारे हिसाब से क्यों करूं क्योंकि मैं बड़ी हूं अंडे में से मेरा सुर पहले निकला सिर्फ तीन सेकंड पहले समझी अब चलो भी यह लड़ाई जगड़ा छोड़ो और सोचो यहां से बाहर कैसे निकले वो क्या था मेरा पेट बोला मुझे खाना चाहिए नहीं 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 आँ वाव क्या कोई खाएगा एक बेलचा हम सुरंग खोद कर बाहर निकलते हैं बहुत अच्छी यह खोदना तो चलता ही जाएगा और मदद करें तो नहीं सुनो और यहां से निकलने के बाद तुम्हें खाने के लिए बहुत कुछ मिलेगा अच्छा तो नौँ जारा चौकलेट कुकीज और ड्रागन बेरी कपकेक के बारे में तो सोचो चलो और के पीछे पीछे मैंने खोद दी पेड के नीचे से सुरंग खोद दी यह क्या हुआ अब देर किस बात की हम कॉंसर्ट मिस कर देंगे एक चोटी मोठी परिशानी है जायंट वहीं पर है वो हमें देख लेगा मैं जानती हूँ हम उसे लोरी गा कर फिर से सुला देंगे हां कौन से लोरी गानी चाहिए यह मैं जानता हूँ चुप तुम नहीं आइडिया मेरा था मैं गाऊंगी लोग हो गया शुरू यह लडाई बन नहीं हुई तो हम यहीं पसे रहेंगे याद है जाकी हम घर पर जब लड़ते हैं तो टाजी कहते हैं बारी बारी से सही कहा पहले मेरी बारी पर अगर तुम नहीं लोरी पहले गाई और जान्ट सो गया तो मेरी बारी का क्या होगा तुम दोनों की बारी पहले नहीं हो सकती। ऐसा कटे है, जो पहले बताएगा पथर किस हाथ में है, उसकी बारी पहले। ठीक है। अच्छा है। इस हाथ में है। पथर इस हाथ में है। मैं पहले गाऊंगी। जोलो, बेबी, जोलो, पेडों की छाम... हावा जलेगी जब-जब, जोलेगी बेबी, तब-ब, कंती धुटेगी जब-जब, जुलागे रेगा, तब-ब, नीचे आएगी बेबी, जुलागे, जोलागे। अब और सहा नहीं जाता। यकीन नहीं होता। उसने तो उब-बासी तक नहीं ली। अब देखना। चुलो, बेबी, जुलो, पेडों की छाम में... अवा चलेगी जब-जब, बेबी सोएगी। अब ये क्या हो रहा है। तुमने कमाल कर दिया, जैक। तुमने जायन को सुलार दिया। अब तुम दोनों कौनसुट के लिए जा सकते हो। वाव। हाँ, कभी-कभी काम कितनी आसानी से हो जाता है। सो तो है। आप सबका स्वागत है। आज का कॉंसर्ट शुरू करते हैं। सबसे पहले सुनिये जैक और वीजी को। किसी को पता है वह कौनसा गाना गाने वाले है। नहीं। गाना गाने का समय हो गया। कौनसा गाना गाए हम। मुझे लगता है वीजी, मैं सोच रहा था तुम ही डिसाइड करो। मैं क्या कह रहे हो। हाँ, जब हम लड़ते हैं मुझे अच्छा नहीं लगता। मुझे भी। मैं तो बस तुम्हारे साथ गाना गाना चाहता हूं। और अगली बार मैं गाना डिसाइड करूँगा ठीक है। बहुत अच्छे जागी। अरे ये क्या हुआ। हमारा ड्राइगन बैच चमकने लगा। हम साथ जो काम कर रहे हैं। जूलो बेबी जूलो पेड़ो की छाओं में। हावा जने की जब जब। जूले की बेबी तब तब। घंटी तूटेगी जब जूला गिरेगा तब तब। और नीचे आएगी बेबी जूला और साथ हावा अच्छे। मैं चाहूं मैं चाहूं इस कविता के साथ अब घर पात जाओं फिर फिर मिलेंगे हम। जानते हो मैंक्स अगर हम दोनों को ये टोपी पहननी है तो हमें जैक और ब्यूजी की तरह बन जाना चाहिए। दूसर उगाकर मेरा मतलब है हम बारी बारी पहन सकते हैं। जरूर पर मैं पहले पहनूंगा मैं चोटा हूं। जरू पहन सकते हैं।